अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Shagufta's kitchen. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ khichda. तो चलिए सबसे पहले हम साढ़े सात सौ ग्राम बीफ ले लेते हैं। उसमें मैंने 200 ग्राम दही डाला है, अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबलस्पून, बिरयानी मसाला वन टेबलस्पून, टू टेबलस्पून मैंने रेड चिली पाउडर दिया है और टू टेबलस्पून मैंने सॉल्ट दिया है। आप अपने जायके के मुताबिक दे लें। इन सबको अच्छे से आप मैरिनेट करके कम से कम थर्टी मिनट्स के लिए रख दें ढककर। मैंने यहाँ पे आलू लिया है एक के जी, यहाँ पे मैंने chana dal लिया है ढाई सौ ग्राम, दो बड़े प्याज लिए हैं स्लाइस कटे हुए। सबसे पहले हम ऑयल डालेंगे। मैंने यहाँ पे हाफ़ कप ऑयल लिया है। इन सब प्याज को हम फ्राई कर लेंगे, गोल्डन फ्राई होने देंगे। ये देखिए इस तरह से हमारे प्याज फ्राई हो गए। आधे प्याज को मैंने निकाल लिया है गार्निश करने के लिए और आधे प्याज में मैंने ये जो गोश्त को मैरिनेट किया था उसे मैंने यहाँ पे डाल दिया है। इसे अच्छे से हम भून लेंगे। भून कर गोश्त गलने तक हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पे वन एंड हाफ कप पानी ऐड किया है और इसे हम अच्छे से कुक कर लेंगे। हम इसमें एक सीटी आने देंगे हाई फ्लेम में, उसके बाद हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे गलने तक हम पका लेंगे। तो चलिए हम देख लेते हैं हमारा गोश्त भी यहाँ पे अच्छे से गल गया है। ज़्यादा हमें इसे सॉफ्ट नहीं करना है क्योंकि हमें इसे दम में भी देना है। तो हम इसे निकाल लेते हैं और इस यखनी को हम इसमें ही रहने देते हैं। जिसमें हमें बिरयानी बनाना है उसमें हमने निकाल लिया है। यहाँ पे हम आलू को बॉईल कर लेंगे इसी यखनी में ताकि जितने भी मसाले इन आलू में भी आ जाए। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप इस इस तरीके से बनाकर ज़रूर देखिए, मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी। और जो भी मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। तो हमारा आलू दो सीटी हो गया यहाँ पे, हम इस आलू को भी हम निकाल लेते हैं। यहाँ पे हमने पानी गर्म करने के लिए चढ़ाया है। यहाँ पे हम चावल को बॉईल करेंगे। कुछ खड़े मसाले हमने ऐड किए, लौंग, इलायची, दालचीनी आप इसमें ऐड कर दें और नमक हस्बे जायका आप इसमें ऐड कर दें और पानी को आप उबलने दें। पानी जब हमारा उबल जाए तो हम यहाँ पे बासमती rice हमने लिया है एक के जी, हम इसमें डाल देंगे और इसे हम 90 परसेंट कुक कर लेंगे। यहाँ पे हमने chana dal को भी भिगो के रखा था, इसे भी हम इसमें ही डाल देंगे ताकि ये अच्छे से सारे मिक्स हो जाए।
और हमारा चावल और दाल दोनों ही पक जाए। ये हम यहाँ पे एक दाना रहने देंगे ताकि हमें दम में देना है। हमने यहाँ पे लेयर लगा के रखी थी, यहाँ पे आलू और गोश्त के लेयर। अब यहाँ पे हम चीनी में, दूध में चीनी ऐड करेंगे, मीठा अतर ऐड करेंगे एक ड्रॉप, एक से दो ड्रॉप हमने यहाँ पे मीठा अतर ऐड किया है। यहाँ पे हमने केवड़ा वाटर भी ऐड किया है। इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और हमने जो यहाँ पे चावल ऐड किए हैं ये चावल में हम मिक्स कर देंगे। हम यहाँ पे कलर ऐड करेंगे, हरा मिर्च ऐड करेंगे, घी यहाँ पे हम ऐड कर देंगे दो से तीन टेबलस्पून। अब हम इसे दम में दे देंगे। इसमें हम कपड़ा को ढक देंगे और इसमें कुछ भारी चीज़ को हम रख देंगे ताकि इसमें से स्टीम बाहर ना आए और ये अच्छे से कुक हो दम में और खुशबू वाली बिरयानी बने। तो ये हमारी बिरयानी बिल्कुल khichda बिल्कुल तैयार है। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल खिला हुआ चावल है। आप इस तरह से ज़रूर बना के देखिए और मुझे कमेंट बॉक्स में फीडबैक ज़रूर दें। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रख रखें। अल्लाह हाफिज़।